नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सतीष ठाकुर्फ मैं जो हूँ डिस्टिक मंडी के एक बिलेज पाइल जो कि हमारे कुलू भूंतर एरपोर्ट के से लगवगे 10 किलोमेटर के आसपास है तो दोस्तों मैं जो हूँ परसिमन की खेती करता हूँ जो कि मैंने यह बगीचा जो लगाया था 2019 में हमने इंस्टॉल किया था जिसमें हमें 2021 में कुछ सेंपल आये थे 30 से 40 क्रेटों के आसपास और इस साल 22 में भी इन में से लगबग 120 क्रेटों के आसपास निकाला था तो इस साल तो लगबग मान के चलो आप 200 बॉक्स निकल जाएंगे आप देख सकते हो बागवान भाई हो यह फूट जो है परसिमन का है जो कि प्योर और और गैनिक है बिना किसी केमिकल के हम इसे त्यार कर रह अपल से परसिमन बहुत ही अच्छा है ना ही इसमें केमिकल या फिर ना किसी प्रकार की स्प्रे की कोई जरूरत है तो बागवान भाईयों आप सब भी परसिमन लगाएं और अच्छा मुनाफ़ा कमाएं यहां पर जो है हमारा रॉयल डिलिशिस का और चड़ था जहां पर सब्सक्राइब की लगबग दो 900 पेड़ एपल के थे और उसी और चड़ में जो हमने रिमूब करने के बाद अब लगाया हुए परसिमन का और चड़ यह भी लगबग 200 के अराउंड पौदे हैं तो दोस्तों एज कंपेर एपल से देखे तो परसिमन बहुत ही अच्छा फ इसक्रेट मिल रहे हैं तो साथ्यों आप देखे किते हो यह 5 साल का पौदा है कि अजय को कि लगबग 5 साल में यह हमारे कोई पौदा 1 क्रेट से 2 क्रेट के आसपास दे रहा कि बीस किलो से चालिस किलो के आसपास आप देख सकते हो और पूरा यह और गैनिक है ज्यादा से ज्यादा इसमें गोबर गोबर ताजे गोबर कई इस्तेमाल करते हैं हम लोग और दूसरा सबसे में पॉइंट यह दोस्तों कि इसे आप हारवेस्ट जो है लबग तीन महीने में कभी भी कर सकते हो सेप्टमबर से दिसंबर तक यह फूरा स्टोर रह जाता है पेड़ पे जिसके कारण जो है अपको अच्छे दाम भी मिल पाते हैं और आप काफी टाइम तो कि सको जो है पर केजी के हिसाब से मिलता है तो यह बहुत इच्छा कल्प है मेरे हिसाब से आते time मेरे नौजमान साथियों किससान साथियों के लिए और हम जिसे योःपीड़ के लिए थेंक यू परिसिमन के प्लांट हैं और ये हैं सारे सारे किये हुए हैं फैदर वाले इसमें आपको बहुत सारे प्लांट मिलेंगे जो फैदर में हैं आपको करना ये है कि मुझे आपने वर्चैप करना है और आपको ये मिल जाएंगे दिसम्मर में इसके लिए आपने पौधा पहुंचे तो उसको पता ना लगे कि मुझे कहां से उखाड के कहां लगाए गया है और आप इसे तुरंथ अपने जमीन में लगाएं और यह पौधा बहुत अच्छा चल पड़ेगा कि यह सारे एक सारे दोस्तों फैदर वाले हों